नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट में हम जानेंगे क्यों खबरों में है Shanti Swarup Bhatnagar Award. साथियों, सरकार द्वारा वर्ष 2022 के लिए प्रतिष्ठित Shanti Swarup Bhatnagar Awards की घोषणा नहीं की गई। साथ ही वर्ष 2023 के लिए इस पुरस्कार के लिए नामांकनों को भी रोक दिया गया है। दोस्तों, वैज्ञानिक समुदाय में इस बात को लेकर बेचैनी है कि वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में इन पुरस्कारों की स्थापना के बाद से यह पहली बार है जब देश के प्रतिष्ठित वार्षिक विज्ञान पुरस्कार शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार को रोका गया हो। युवा प्रतिभा को सम्मानित करने के लिए सात प्रमुख विषयों में दिया जाने वाला शीर्ष राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार दो साल से रुका हुआ है। आपको बता दें कि वर्ष 2017 से वर्ष 2021 के बीच किए गए कार्यों के लिए 2022 में इस पुरस्कार के विजेताओं की सूची तय कर ली गई थी, लेकिन बाद में इन पुरस्कारों की घोषणा नहीं की गई। साथियों, Shanti Swarup Bhatnagar Awards प्रतिवर्ष सात विषयों में दिया जाता है। जैविक विज्ञान, रासायनिक विज्ञान, पृथ्वी, वायुमंडल, महासागर और ग्रह विज्ञान। चौथा विषय है इंजीनियरिंग विज्ञान, फिर गणितीय विज्ञान, चिकित्सीय विज्ञान और सातवां विषय है भौतिक विज्ञान। गौरतलब है कि यह पुरस्कार सात विषयों में अनुसंधान में लगे 45 वर्ष की आयु तक के युवा वैज्ञानिकों को दिया जाता है। इस पुरस्कार के लिए पात्र व्यक्ति का भारत का नागरिक होना या भारत का प्रवासी नागरिक होना या फिर भारत में काम करने वाला भारतीय मूल का व्यक्ति होना आवश्यक है। साथियों, इस पुरस्कार का नाम वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के संस्थापक और निदेशक डॉक्टर Shanti Swarup Bhatnagar के नाम पर रखा गया है। उन्हें वर्ष उन्नीस सौ चौवन में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। आप सबको ये ज्ञात होना चाहिए कि पहली बार ये पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रदान किए गए थे।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.